हे गाइस, आप सभी का स्वागत है हमारे C programming के लेक्चर नंबर 13 पर, जहां पर आज हम लोग पढ़ने वाले हैं variables in C. So video को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, जो हमारा variables है ये हमारा एक बिल्डिंग ब्लॉक होता है। किसी भी programming लैंग्वेज में किसी भी प्रोग्राम को आप बना लो, वहाँ पर ये बिल्डिंग ब्लॉक होता है, एक जान की तरह आप समझ सकते हो। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। अभी जो कॉन्सेप्ट मैं आपको बताऊंगा कुछ आगे के लेक्चर्स और आज के लेक्चर, ये सभी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि ये सब वीडियोस को पूरे एकदम अच्छे से देखना, समझ समझ कर नोट्स बना बनाकर बढ़िया से पढ़ो, ठीक है। तो हम जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ देखो वेरिएबल के कुछ मैंने डेफिनेशंस लिखे हैं, आपको समझने में आसानी होगा। लेकिन उससे पहले यहाँ मैं आपका एग्जाम्पल में जाऊँगा। पहले एग्जाम्पल समझो क्या होता है डेली लाइफ एग्जाम्पल से, उसके बाद डेफिनेशन पढ़ोगे तो और भी अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। तो सबसे पहला डेफिनेशन एग्जाम्पल देखो, डेली लाइफ एग्जाम्पल ये हमारा, जैसे कि समझ यहाँ पर लिखा है मैंने, मैं आपको बेसिक बताता हूँ, उसके बाद रीड करूंगा, ठीक है। देखो मान लो आपके पास एक जार है, जार बोल सकते हो, गुल्लक बोल सकते हो, जहां पर हम लोग पैसे को स्टोर करते हैं, ठीक है। तो हमारा गुल्लक हो गया और हमारे पास बहुत सारे पैसे हैं, सिक्के हम लोग जो स्टोर करते हैं ना, तो वो हमारा क्या बोल सकते हो, कंप्यूटर के लैंग्वेज में क्या बोलोगे, जो हमारे पास पैसा है वो हमारा एक डेटा है, ठीक है, डेटा है। और जो हमारे पास जो हमारे पास जार है, जो हमारे पास गुल्लक है, वो हमारा क्या एक स्टोरेज है, एक मेमोरी है, जहां पर हम लोग डेटा को स्टोर करते हैं। मैं कंप्यूटर के लैंग्वेज में बोल रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देखो जो हमारे पास मेमोरी, मेमोरी है जहां पर हम लोग डेटा को स्टोर करेंगे, उसको हम लोग कुछ नाम दे दिया, गुल्लक बोल दिया मैंने उसको, मैंने जार बोल दिया। तो यही होता है variables यार। Variables क्या है, किसी भी मेमोरी लोकेशन को जहां पर हम लोग अपने डेटा को स्टोर करते हैं, उसको हम लोग कुछ नामकरण दे देते हैं, उसको कुछ हम लोग नाम दे देते हैं कि ये मेरे मेमोरी लोकेशन का नाम है जार, ये मेरे मेमोरी लोकेशन का नाम है गुल्लक, ठीक है। तो ये होते हैं हमारा variables. तो अब देखो यहाँ पर मैंने क्या लिखा है, imagine you have a jar labelled money, मतलब आप ऐसा समझ सकते हो जार है हमारे पास, whenever you receive money you put in in the jar, मतलब आप जार में वो मनी को रखते हो। Here jar is like a variable and money inside it can be consider the data stored in the variable. Variable में जो भी डेटा स्टोर हुआ है उसको हम लोग एज अ इसको कंसीडर कर सकते हैं मनी की तरह, और जार जो हमारा एक वेरिएबल है ऐसा आप कंसीडर कर सकते हो। अब हम लोग डेफिनेशन पे आते हैं। अब डेफिनेशन पढ़ो, आपको बहुत अच्छे लेवल पे समझ में आने वाला है। क्या होता है variable. Variable in C are symbolic names to a memory location. एक मेमोरी लोकेशन को हम लोग कुछ नाम दे देते हैं। जैसे कि मान लो आपके पास मेमोरी, ये हमारे पास मेमोरी है, हम लोग ऐसे समझ लो ये हमारे पास मेमोरी है, एक ऐसा स्ट्रक्चर आप समझ लो, यहाँ पर मैं कुछ डेटा वन टू ऐसा करके स्टोर कर रहा हूँ। तो इस मेमोरी लोकेशन का नाम मैं दे देता हूँ, लाइक मैं दे देता हूँ, आ, मैं यहाँ पर दे दिया जार, इसको मैं बोल दिया, ठीक है। यहाँ पर जार बोल देता हूँ मैं इसको, ये मेरे पास जार है, ठीक है। तो ये क्या है, ये जो हमारे मैंने जार दिया यही एक वेरिएबल है, एक मेमोरी लोकेशन को मैंने एक नाम दे दिया, बस यही होता है हमारा वेरिएबल। तो हम लोग अगेन मैं पढ़ रहा हूँ, variable in C are symbolic name given to a memory location which hold data that can be manipulated during the program execution. हम लोग यहाँ पर नामकरण कर रहे हैं, ठीक है। अब उस नाम की हेल्प से हम लोग उसको वापस एक्सेस कर सकते हैं, राइट, उसको हम लोग मैनिपुलेट कर सकते हैं, उस स्टोरेज को हम लोग मैनिपुलेट कर सकते हैं, उसमें कुछ भी डेटा स्टोर कर सकते हैं, मतलब उस नाम की हेल्प से हम लोग उसको कर सकते हैं। जैसे कि मेरा नाम है वैभव, अब मेरे नाम से मेरे पेरेंट्स, मेरे दोस्त सब लोग मुझे बुलाते हैं, राइट, मुझे मुझे एक्सेस कर पा रहे हैं। उसी तरीके से हम लोग उस मेमोरी लोकेशन को हम लोग एक्सेस कर पाते हैं यूजिंग The name, right. तो उस नेम को क्या बोलते हैं, वेरिएबल। सिंपल, होप इतना आपको समझ में आ गया होगा, इससे ज्यादा मैं आपको नहीं समझा सकता। सेकंड पॉइंट भी आप पढ़ लेना, सेम ऊपर वाला पॉइंट ही अलग लैंग्वेज में थोड़ा लिखा हुआ है, ठीक है, तो ये आप पढ़ लेना इसको भी आप। अब हमारे पास देखो क्या है डेट, ये क्या हमारा कैसे हम लोग इसको डिक्लेयर करते हैं, तो ये वाला चीज है, ये मैं आपको आगे बताऊंगा नेक्स्ट स्लाइड में। तो ये हमने कवर कर लिया। अब ये वाला जो एग्जाम्पल है यार, ये एग्जाम्पल को मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा, ये आपको मैं थ्योरेटिकल नहीं बता सकता, थोड़ा कॉम्प्लेक्स है, आप भी कंफ्यूज हो जाओगे यहाँ पर। तो मैं आपको यहाँ पर प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा ताकि आपको बहुत अच्छे से समझ में आने वाला है, ठीक है। अब हम लोग आते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। तो यहाँ पर देखो यार, कुछ यहाँ पर डेटा टाइप्स होते हैं, मतलब कुछ टाइप्स होते हैं variables के अंदर भी बहुत सारे टाइप्स होते हैं। मतलब टाइप्स का मतलब क्या होता है भैया, देखो हमारे पास बहुत सारे अलग अलग तरीके के डेटा होते हैं। जैसे कि मान लो मैं सिंपल एग्जांपल लेता हूं, हमारे पास टेन एक डेटा है, टेन पॉइंट वन, टेन पॉइंट टू एक डेटा है, दोनों अलग है ना, यहाँ पर पॉइंट आ गया, ठीक है, और वो हमारा टेन है, तो ये दोनों अलग हो गए। अब एक और डेटा सुनो, ए बी सी डी, ये क्या है, ये हमारा एक अलग डेटा है, कैरेक्टर्स है ये सब। और हमारे पास वैभव, राम, मोहन, सूरज, ये सब क्या एक नाम है, ये क्या स्ट्रिंग हो गया, मतलब बहुत सारे कैरेक्टर से कलेक्शन से एक हमारा डेटा बना। तो देखो different different types of character data है हमारे पास। तो अब उन लोगों को किसी एक ही स्टोरेज में स्टोर कर लोगे क्या, मतलब एक ही डेटा टाइप में नहीं, अलग अलग टाइप्स होते हैं वहां पर स्टोर करने के लिए। Variables के भी बहुत सारे टाइप्स होते हैं, अलग अलग डेटा के अलग अलग टाइप्स, उसी को हम लोग बोलते हैं datatypes in C language. तो यहाँ पर बहुत सारे और भी होते हैं, आपका काम है आपको यहाँ पर गूगल में सर्च करना है क्या क्या टाइप्स होते हैं, और मुझे कमेंट्स में एक दो और बताओ इसके अलावा जो मैंने लिखा है, इसके अलावा और भी आप कुछ बताओ, ठीक है। तो ये आपका होमवर्क रहेगा। तो अब यहाँ पर देखो एक एक यहाँ पर मैं आपको बता दूं, ये जो आपको दिख रहे हैं डेटा टाइप, ये कुछ बेसिक्स है, कॉमन यूज वाले हैं। इसका मैं आपको एक बेसिक रिव्यू यहाँ पर देने वाला हूँ, बेसिक इसका मैं आपको डेफिनेशंस वगैरह से अच्छे से समझा दूंगा, ठीक है। लेकिन इसके सेपरेट वीडियो आएंगे क्योंकि ये कॉम्प्लेक्स टॉपिक है, इसके इसके अंदर कुछ मैथमेटिक्स है, राइट, स्टोरेज कितना यूज होता है, कैसे स्टोर होता है, ये सब मैथमेटिक्स थोड़ा आएगा। सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, बहुत अच्छे से आपको वहां पर समझाऊंगा। अभी बेसिक से मतलब आपको बस एक ओवरव्यू देखना है कि variables कैसे होते हैं, कैसे क्या स्टोर होता है इसमें, ठीक है। ऑलराइट गाइस, तो यहाँ पर देखो सबसे पहले हमारे पास है इंट। इंट क्या है, देखो सिंपल सा आपको जब वैल्यूज स्टोर करनी, सिंपल वैल्यूज लाइक टू, फोर, छोटी छोटी कुछ वैल्यूज है आपके पास, इसको स्टोर करना है, तो आप लोग क्या करोगे, इंट को यूज करोगे, ठीक है। Use to integer value, normal integer value, जो कोई पॉइंट वाला वैल्यू नहीं, सिंपल वैल्यूज, ठीक है। फ्लोट क्या होता है, लाइक यहाँ पास आ गया हमारे पास टू पॉइंट वन, टू पॉइंट हमारे पास आ गया वन, तो ये कैसे स्टोर करोगे, फ्लोट में यूज करोगे, use to store floating points number, ठीक है। कैरेक्टर क्या है, कैर, सॉरी कैर क्या है, use to store single character, जैसे कि ए हो गया हमारे पास, हमारे पास हो गया बी हो गया, ये सब कैसे स्टोर करोगे, ये सब हमारा कैर में स्टोर होगा। स्ट्रिंग का कॉन्सेप्ट अलग आता है, जहां पर आपको कुछ नाम को स्टोर करना है, लाइक कॉम्बिनेशन ऑफ कैरेक्टर, उसका कॉन्सेप्ट अलग अलग टॉपिक है, वो आपको अलग से बताऊंगा। डबल क्या होता है, सिंपल ये बोल सकते हो आप, फ्लोट का ये हमारा अपग्रेडेड वर्जन है। जैसे कि मान लो यार यहाँ पर टू पॉइंट वन था, थ्री पॉइंट वन है, ये सब छोटी छोटी वैल्यू है, ठीक है, ये छोटी छोटी वैल्यू।
लेकिन अगर आप, आप लोग के पास आ गया three point four one six seven eight nine eleven fourteen fifteen ऐसे करते बढ़ते गया वैल्यू, लाइक आपके पास आ गया ten point one two three four five six seven, बहुत सारा प्रिसिशन बहुत ज़्यादा हाई है, तो वहां पर आप लोग क्या यूज करोगे, डबल को यूज करोगे, ठीक है। तो वहां यूज होता है। लॉन्ग क्या है, सिमिलरली इंटीजर का अपग्रेडेड वर्जन है, जहां पर आपके पास लाइक यहाँ पर अभी तक टू था, फोर था, लेकिन अब आप लोगों के पास एक लाख, पांच लाख, दस लाख, एक मिलियन ये सब आ गया, तो कैसे स्टोर करोगे, डबल का कॉन्सेप्ट आ जाता है। यूज टू स्टोर, यहाँ पर लिखा है मैंने स्टोर लार्जर इंटीजर्स, ठीक है, डबल का, सॉरी लॉन्ग में, लॉन्ग का बोल रहा हूं मैं, और डबल में क्या use to store double precision floating point numbers आ गया, ठीक है। शॉर्ट क्या है, सिमिलरली यार देखो शॉर्ट का बहुत कम ही यूज होता है, लेकिन शॉर्ट कहाँ पर यूज होता है, जहां पर आपके पास थोड़ा आपके पास आ जाता है कंसर्न हो जाता है मेमोरी का, कहाँ लाइक इंटीजर भी वो चीज़ स्टोर कर सकता है, लेकिन इंटीजर ज़्यादा स्टोरेज लेता है, ठीक है। तो शॉर्ट क्या होता है, जस्ट हाफ स्टोरेज लेता है इंटीजर का, इसलिए कहीं कहीं पर जहाँ पर कंसर्न होता है मेमोरी का, वहाँ पर हम लोग शॉर्ट का भी यूज करते हैं। छोटी वैल्यू लाइक वन टू थ्री फोर ये सब हमारे शॉर्ट में स्टोर हो सकते हैं, एंड शॉर्ट कम स्टोरेज लेता है, तो इसीलिए हम लोग शॉर्ट का यूज़ कर लेते हैं जहाँ पर मेमोरी कंसर्न होता है, नहीं तो हम लोग उसको हम लोग इंट में भी स्टोर कर सकते हैं, उसको हम लोग डबल डबल सॉरी लॉन्ग में भी स्टोर कर सकते हैं, राइट। तो ये हो गया। अब यार देखो यहाँ पर एग्जाम्पल है, मैं सिंपल सा एग्जाम्पल इसको मैं आपको कर कर दिखाता हूँ। मैं ये एग्जाम्पल नहीं दिखाऊंगा, आपको सम करके दिखाऊंगा दो नंबर का, वहां पर आपको कॉन्सेप्ट और क्लियर होगा। ये वाला टेम्परेचर वाला मैं देखता हूँ, अगर हो सके तो मैं ये भी आपको मैं कर कर दिखाता हूँ, ठीक है। टेम्परेचर इंटू में नाइन बाई फाइव है, राइट, ठीक है, फॉर्मूला याद रखना, ठीक है। या देखो ये मैंने आ गया अपने आईडी पे, ठीक है, आईडी मतलब यहाँ पर आप बोल सकते हो ऑनलाइन आईडी है ये। तो यहाँ पर मैं आपको कर कर दिखाता हूँ, लाइक एक वेरिएबल बनाता हूँ, देखो कैसे वेरिएबल बनाएंगे, थोड़ा जूम करता हूँ ताकि आपको दिखे, राइट। अब देखो एक वेरिएबल बना रहा हूँ, एक नंबर, एक नम, एक नंबर को मेरे को स्टोर करना है, लाइक टेन को, तो मैंने कहाँ कैसे स्टोर किया इसको, देखो नम वन ये मेरा क्या है, एक वेरिएबल है, इसका डेटा टाइप क्या है, इंट है। यहाँ पास मैंने क्या लिखा था, आप लोग अगेन बैक में जाओ, यहाँ पास देखो डेटा टाइप पहले हमारा क्या आएगा, ये मेरा डेटा टाइप आएगा इंट जो मैंने लिखा, उसके बाद वेरिएबल का नेम आएगा, उसके बाद यहाँ पास आप लोग जो भी वैल्यू लिखना है लाइक ट्वेंटी फोर्टी आप लोगों को जो लिखना है आप लिख सकते हो। सिमिलरली देखो यहाँ पास टेन आया, अब मैं करता हूँ int num num two equal to forty, यहाँ पर मैंने एक और वेरिएबल स्टोर कर दिया। अब देखो इंट आंसर, एक और वेरिएबल मैंने स्टोर किया, इंट आंसर इक्वल टू क्या लिखूंगा, नम नम वन प्लस में प्लस में नम टू, यहाँ पर मैंने स्टोर कर दिया। अब मैं यहाँ पर प्रिंटफ प्रिंटफ लिखा और यहाँ पर देखो मैं क्या करूँगा, the the sum is, ऐसा कुछ मैं कर देता हूँ, ठीक है, सम इज परसेंटेज डी, और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, यहाँ पर मैं आंसर कर दूंगा, राइट। अब यहाँ पर मैं इसको रन करता हूँ, देखो द सम इज़ 50 आ गया, 40 प्लस 10 हो गया 50 आ गया। तो पहले मैं 10 को स्टोर किया एक वेरिएबल में, फिर मैं 40 को स्टोर किया एक वेरिएबल में, उसके बाद मैंने इसका जो सम आया उसको मैंने एक वेरिएबल में स्टोर कर दिया जो कि था मेरा आंसर वेरिएबल। लाइक यहाँ पास आपको अगर 10.1 करना है, 40.39 करना है, तो यहाँ पर आपको इसको क्या करना पड़ेगा, इसको आपको फ्लोट करना पड़ेगा। यहाँ पर भी आपको फ्लोट करना पड़ेगा, ठीक है। और यहाँ पर आपको ओह शिट यार, एक सेकेंड देखते हैं, अगेन वो आ जाएगा तो अच्छी बात है, नहीं तो फिर से लिख लेंगे। चलो कोई नहीं, ये हट गया, मैं से बैक हो गया गलती से। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, फ्लोट, ठीक है, नम वन इक्वल टू मैं लिखता हूँ ट्वेंटी पॉइंट फोर फाइव, ठीक है। यहाँ पर मैं लिखता हूँ F L O float, float num two is equal to fifty nine point four five, ठीक है। यहाँ पर देखो अब आंसर भी मेरा फ्लोट आएगा क्योंकि पॉइंट का नंबर है, तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, फ्लोट, यहाँ पर मैं answer is equal, answer equal to num one plus में नम टू कर देता हूँ, नम टू मैंने कर दिया। अब प्रिंट एफ यहाँ पर मैं लिखता हूँ दी, द आंसर इज, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ परसेंटेज डी परसेंटेज एफ करूँगा। देखो फ्लोट हो गया ना, तो यहाँ पर एफ हो गई, ये अच्छी चीज़ है, ये जाननी थी आपको। यहाँ पर मैं आंसर कर दूंगा, ठीक है। अब मैं यहाँ पर रन करता हूँ, देखो अब यहाँ पर क्या आता है, देखो 7.900 करके आ गया आंसर हमारा, ठीक है। ये देखो ये पॉइंट टू ये सब आ रहा है, ये इनसाइड कंपाइलर के अंदर क्या चल रहा है वो अलग चीज़ है, लेकिन आपको ये देखना है, आपको देखो कैसे हमने यहाँ पर सम किया, ठीक है। यहाँ पर अगर आप अगेन परसेंटेज डी करोगे ना तब देखना क्या आएगा आंसर। यहाँ पर देखो क्या आया, गार्बेज वैल्यू आ गई, क्योंकि हमारा जो आंसर है वो फ्लोटिंग वैल्यू है, लेकिन हम लोगों ने क्या किया यहाँ पर, हम लोग फॉर्मेट स्पेसिफायर में हम लोग परसेंटेज डी कर दिया जो कि हमारा इंटीजर के लिए यूज होता है, तो यहाँ पर हमारा गार्बेज वैल्यू दे दिया, तो यहाँ पर आपको करना पड़ेगा एफ करना पड़ेगा। अब यहाँ पर आप करोगे डबल के लिए ना, यहाँ पर एल एफ यूज करते हैं, I guess L F ही यूज करते हैं। देखो एल एफ में भी हो गया ना, एल एफ यूज करते हैं, वो डबल जो होता है ना उसके लिए यूज करते हैं। परसेंटेज अब हमारा बस फ्लोट के लिए करते हैं, ऐसा होता है, ठीक है। तो ये था हमारा सिंपल सा एग्जाम्पल। टेम्परेचर वाला एग्जाम्पल है यार, करके मैं नहीं दिखाऊंगा अभी आपको, वीडियो बहुत ज़्यादा लेंदी हो जाएगा मुझे ऐसा लग रहा है, राइट। कितने मिनट का वीडियो का, 30 मिनट का हो गया, तो मैं यहाँ पर अभी नहीं बता रहा हूँ आपको। होप आपको यहाँ पर से लगभग सभी चीज़ क्लियर कर दिया मैंने यहाँ पर आपको, राइट। डबल का भी बता दिया, फॉर्मेट स्पेसिफायर एवरीथिंग, ठीक है। तो होप आपको समझ में आया होगा, ठीक है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इसको थोड़ा डीप डाइव करेंगे, जो आपको मैंने डेटा टाइप्स बताया उसको हम लोग डीप डाइव करेंगे, कैसे स्टोर होता है, कितना बाइट्स, कितना स्टोरेज लेता है एक्चुअल में, इंट, फ्लोट, कैरेक्टर, ये सभी चीज फॉर्मेट स्पेसिफायर के बारे में बताऊंगा। आज के वीडियो में मेरा यही टारगेट था कि मैं आपको एक ओवरव्यू दूं कि variables होता क्या, आपको समझ में आए कि variables हाँ एक स्टोरेज का एक लोकेशन होता है, मेमोरी लोकेशन का एक नाम होता है जहां पर हम लोग डेटा को स्टोर करते हैं, राइट। ये आपको समझ में आना था। अब हम लोग नेक्स्ट थोड़ा डीप डाइव करेंगे variables को, तो आपसे मेरा यही रिक्वेस्ट रहेगा कि वीडियो को ध्यान से देखना, अगले जो भी वीडियोस आएंगे अच्छे से समझना, क्योंकि यही छोटी छोटी चीजें से आप एक अच्छे प्रोग्रामर बनने वाले हो। सो गाइस आज के वीडियो में इतना ही, होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। और भी ऐसे वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और ज्यादा से ज्यादा इसको शेयर करिए। So thank you for watching the video, have a nice day, bye bye.